सो हे गाइस, कैसे हो सभी? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। तो फाइनली यार आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने whatsapp के फॉन्ट को कैसे चेंज कर सकते हैं। यहां पर जो है बहुत ही हाई डिमांड है इस चीज़ की। काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे बोला कि भाई आप बताओ कि हम अपने whatsapp के फॉन्ट को कैसे चेंज करें। तो फाइनली आज मैं ये वीडियो लेकर के आ गया हूँ। यहाँ पर जो है आप कुछ इस तरीके से फॉन्ट चेंज कर सकते हैं या फिर कुछ इस तरीके का फॉन्ट लगा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारे फॉन्ट दिए हुए हैं, आप अपने मनपसंद का चुन करके यहाँ पर जो है whatsapp पर फॉन्ट लगा सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है। तो यार वाकई में ये वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है आप सभी के लिए, क्योंकि आप सभी जो है whatsapp का नॉर्मल फॉन्ट देख देख कर बोर हो चुके होंगे, मुझे पता है। तो आज इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने मनपसंद का फॉन्ट अपने whatsapp पर लगा पाएंगे। तो चलिए फटाफट इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये है मेरा whatsapp. चलिए फटाफट इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो नॉर्मल फ़ॉन्ट होता है वही अप्लाई है जो whatsapp के अंदर होता है। यहाँ पर मैंने अभी कोई स्टाइलिश फ़ॉन्ट अप्लाई नहीं किया हुआ है। तो इसी फ़ॉन्ट को देख देख करके आप में से काफ़ी सारे लोग बोर हो जाते हैं, वही डेली का वही फ़ॉन्ट। तो आप लोग सोचते हैं कि यार यहाँ पर जो है कोई स्टाइलिश फ़ॉन्ट लगाया जाए, या फिर आप लोग कभी-कभी ये भी सोचते होंगे कि इसके थीम को चेंज किया जाए, या फिर यहाँ पर जो है होम स्क्रीन पर कोई वॉलपेपर, अपना वॉलपेपर या फिर कोई अच्छा वॉलपेपर आपको लगाना है, तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है। अगर आपको थीम वॉलपेपर चेंज करना है तो उसके लिए वीडियो बनी हुई है, जो कि आई बटन में वीडियो है, आप जा करके उसको देख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप whatsapp के फ़ॉन्ट को कैसे चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप लोगों ने काफ़ी बार ट्राई भी किया होगा सेटिंग के अंदर जा करके कि कहीं पर जो है फ़ॉन्ट चेंज करने का ऑप्शन तो नहीं है, बट यहाँ पर आपको कहीं पर भी जो है फ़ॉन्ट चेंज का ऑप्शन देखने को नहीं मिला होगा। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहूँगा कि whatsapp के अंदर फ़ॉन्ट चेंज का कोई भी ऑप्शन नहीं है। अब ये चेंज कहाँ से होगा, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले जो है आपको जाना है प्ले स्टोर पर, देन वहाँ पर आपको टाइप करना है जेड फॉन्ट। ये ऐप है एक, इस ऐप को जो है आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपल तरीके से इसको ओपन करना है। जो मैं बता रहा हूँ उसी को जो है आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। यहाँ पर जो है आपको परमिशन दे देनी है, अलाउ कर देना है, देन यहाँ पर क्लोज कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है कुछ ऐड वगैरह आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि ये फ्री ऐप है इसलिए आपको जो है ऐड एक आधी देखने को मिलेंगी। यहाँ पर टैप करना है, देन उसके बाद फिर से एक बार टैप करना है। उसके बाद आपके सामने इस ऐप का कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर जो है आपको ऊपर के साइड में बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, इमोजी, कलर या फिर स्टाइलिश वगैरह। तो यहाँ पर जो है आपको स्टाइलिश पर क्लिक करना है। जैसे आप स्टाइलिश पर क्लिक करेंगे यहाँ पर जो है आपके सामने बहुत सारे फॉन्ट्स आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं अब यहाँ पर इन फ़ॉन्ट्स को कैसे अप्लाई करना है ये थोड़ा आपको जो है ध्यान से देखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो सेटिंग है वो थोड़ा सा जो है टिपिकल सेटिंग है, तो आपको जो है ध्यान से देखना पड़ेगा, तभी जो है आप अप्लाई कर पाएंगे, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। तो यहाँ पर आपको अपना मनपसंद फ़ॉन्ट एक सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए एक सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि मान के चलो मुझे ये अच्छा लग रहा है तो मैंने इस पर क्लिक किया। उसके बाद जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया यहाँ पर एक आधी ऐड वगैरह देखने को मिलेंगी, तो उनको जो है आपको इग्नोर करना है। तो जैसे आप फ़ॉन्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो आपको एक नीचे ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड का, इस पर आपको क्लिक करना है। डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो ये फ़ॉन्ट जो है डाउनलोड हो जाएगा और ऐड वगैरह देखने को मिल रही है बहुत ज़्यादा। उसके बाद आप क्या करना है, यहाँ पर जो है आपको सेट का ऑप्शन दिखेगा, सेट पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर जो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है कि आपका जिस कंपनी का फ़ोन है उसी कंपनी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। जैसे कि आपका सैमसंग का फ़ोन है तो ऊपर वाला ऑप्शन, या फिर ओप्पो रियलमी, तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो मेरा रियलमी का है तो मैं रियलमी पर क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको जो है बीच वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, सेकंड वाले, तो इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर ओके कर देना है और यहाँ पर जो है इंस्टॉल कर देना है। अब ये जो है फ़ॉन्ट इंस्टॉल हो रहा है। आगे क्या करना है, ध्यान से देखना है आपको। अगर आप ध्यान से नहीं देखेंगे तो दिक्कत हो सकती है, हो सकता है ये काम ना करे। अब यहाँ पर क्या करना है, अब आपको जो है बैक आ जाना है, इसको ओके कर देना है और बैक आ जाना है। ऐप को बंद कर देना है, बिल्कुल बैक आ जाना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मतलब कोई भी फ़ॉन्ट अभी अप्लाई नहीं हुआ है, तो यहाँ पर जाना है आपको सेटिंग के अंदर और यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लैंग्वेज एंड रीजन का, इस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर रीजन पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है इंडिया सेलेक्ट होगा। यहाँ पर आपको जो है म्यांमार पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। ध्यान से देखना है आपको, कई सारे लोग जो है यहाँ पर मतलब गलती कर जाते हैं और फ़ॉन्ट अप्लाई नहीं होता है। बैक आने के बाद अब यहाँ पर क्या करना है, अब यहाँ पर आपको जो है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर जाना है। देन यहाँ पर जो है नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सपोर्ट डाई करेक्टर्स का। इस ऑप्शन पर जो है आपको क्लिक करना है। इस ऑप्शन को जैसे आप ऑन करेंगे तुरंत आपके फ़ोन के अंदर जो है जादू जैसा हो जाएगा। आप यहाँ पर ध्यान से देखना, जैसे हमने क्लिक किया यहाँ पर जो है फ़ॉन्ट चेंज हो गया। हमारे पूरे फ़ॉन्ट जो है मतलब फ़ोन का पूरा फ़ॉन्ट चेंज हो चुका है। अब यहाँ पर बैक आ जाना है और आपको जाना है whatsapp के अंदर। आपको देखना है कि अपने whatsapp का फ़ॉन्ट चेंज हुआ या फिर नहीं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फ़ॉन्ट चेंज हो चुका है। यहाँ पर जो भी आपने चैटिंग वगैरह की होगी हर एक चीज़ के जो है फ़ॉन्ट चेंज हो चुके हैं। हालांकि हमारा पूरे फ़ोन का जो फ़ॉन्ट है वही चेंज हो चुका है। तो यार कुछ इस तरीके से यहाँ पर whatsapp के भी फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं और हम अपने फ़ोन का भी फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं।
अब यहाँ पर जो है बहुत सारे फ़ॉन्ट दिए हुए हैं इस एप्लीकेशन के अंदर। यहाँ पर जो आपको अच्छा लगता है आप अपने मनपसंद का फ़ॉन्ट जो है इसी तरीके से जो है आप लगा सकते हैं। जो भी आपको यहाँ पर अच्छा लगता है आपको यहाँ पर जो है देख लेना कौन सा आपके लिए पसंद है, कौन सा आपको अच्छा लगता है, बस उसी को सिलेक्ट करके सेम जो है सेटिंग जो मैंने बताई स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करना है और आपके whatsapp का फ़ॉन्ट जो है चेंज हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। सो I hope कि आप सभी को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। नमस्कार, मिलता हूँ एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में।